ग्राम पंचायद धूलकोट में लगे वन ग्राम मवास्या ग्राम पंचायद सिर्वेल जो की सेन्वा तहसिल जिला बढ़वानी के अंतरगत आता है। यहां पर ग्रामिनों को बिजली की गंभीर समस्या से जुजना पड़ रहा है। आदिवासी दलित जागरत संगठन के शिवराम कनासे ने बताए कि यहां के लोगों को लंबे समय से बिजली की दिक्कते उठाना पड़ रही है। संबधित अधिकारियों का इस और कोई ध्यान नहीं है। ग्राम के श्याम सोलंकी, राजारामजाधो, रहगिया सोलंकी, सकारामखरते सोमारीय सोलंकी ने बताए कि हमारे गाउं में 200-200 परिवार निवास करते हैं। यहां पर विद्धु ठेकेदार द्वारा कुछ ही पोल लगाये गए हैं। इस बिश ठेकेदान ने पोल की पचित करते हुए हरे पेडों और सेकडों लकडी के खंबों पर ही सिंगल फ्रेस की लाइन बिछा दी जिससे ग्रामिनों को आए दिन हाथसों का भई बना रहता है कुछ सिमेंट के पोल लगे हैं तो भी जरजर हो चुके हैं पूर्व में भी हरे पेड़ पर विद्धुत लाइन से बकरी और बेल की करेंट लगने से मौथ हो चुकी है नाटिया के घर के उपर से जा रहे मुख्य विद्धुत तार को जाइन कर जोड़ा गया है जो कभी तूट कर हथसे को नियोता दे सकता है इस संबन में सेंध्वा विद्धायक ग्यारसी लाल रावत का कहना है कि मेरे संग्यान में ये मामला नहीं है जानकारी जुटा कर उचितकारी वही की जाएगी खरगाउन से जैन्त गुपता की रिपोर्ट हमारे ये समुश्या है ये हमारे गाव मुवाश्या में जो फूल डाड़े लाइन आई है तो लाइन आई है तो वह लाइन पे जब टूटेल फूटेल खामबा कर दिया और लांगितार कर दिया जो रोड़ पे था उनके पास थोड़ी थोड़ी केबल कर दिये और लांगि तो यह हमारे पास कागज गया था विजले आपिस में उनको बोला था कि हमारे गाओं के अंदर यह नांगी तार तुमने लगा दिये तो कोई वेक्ति मर जाएगा कोई किसे का बैल बकरी मर जाएगे उसके हमको जम्मादारी होना ने तो फिर यह केबिल ताप डालो करके हम आ में कर रहे हमारह नाम जालो क्या देका दार नılar पर वहार दो बबार ऑन के लाकरी लटक गएृ नांगितार में लाइन भी सही समय पहान नी आते होगी बिलकुल धवती नहीं नांगीतार एक आशी जलेगी वह जलती नी लाइट नी जलती और हमारा जो बील है बील वाले जो लाइन में आते बील मांगते यहां पर बील का भी कागज आये ले खुदे और खड़े भी हमने पोलने किया शिर उसका आद में यह किया दो रहता है शरफ फीट करने के इतना उनका अब लगाए और लक्री पर ज्यादा लाइन टांग दिए खंबे इतने कम लगाए और हमारे घर के है ना जो जाड़ी पे और खुटे गाड़ के ऐसे हम घर लाके बिजल जला रहे और वो भी हमारे जेब है पर समस्या कब से यह तो 2017 में सी है इसी चल रहे हमारी जबसे लाइट आई जबसे आधिकारियों को इस मामले में आउगत कराया था हां करवाय थे तो वह भी कुछ नहीं सुनवा नहीं कि और हमारे यहां डीपी भी नहीं है कम सी कम दो किलिमीटर से दूर से हम वायर बान 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुले